गुड मॉर्निंग बच्चों। उम्मीद करती हूँ कि सभी बच्चे बहुत अच्छे से होंगे और ठीक होंगे। तो बच्चों, अब हमारा जैसे चैप्टर वाइज तो हमारे फाइव लेसन कंप्लीट हो गए हैं, बट हम स्टार्टिंग से अब हमारा जो जितना हमने लेसन कंप्लीट किया बच्चों, उसका हम रिवीजन लेंगे। जैसे इसी के रिगार्डिंग मैंने आपको फर्स्ट लेसन जो हमारा था अवधपुरी में राम, इसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। होमवर्क भी आपको डिटेल वाइज दे दिए हैं, जिससे आप उसे आप तैयार कर सकें। आज हमारा बच्चों स्टार्ट होगा लेसन सेकंड। लेसन सेकंड में जैसे हमने जाना था कि अवधपुरी में राम, अब वो विश्वामित्र के साथ कहाँ चले गए हैं राम? वन में जा चुके हैं ना, उनकी उन्होंने जो अनुष्ठान का आयोजन किया है उसकी रक्षा हेतु। तो अभी वो निकल चुके हैं अयोध्या से, अभी सरजू जी पार कर रहे हैं। तो अब हम जो लेसन अध्याय देखेंगे वो है जंगल और जनकपुर। तो जंगल और जनकपुर में हम ये देखेंगे बच्चों कि किस तरह से वो जंगल से गुजरते हुए जाते हैं, जिसके दौरान हमने ये भी देखा है कि वो ताड़का का वध करते हैं। ताड़का के वध में कितनी भयंकर जो गतिविधियाँ होती हैं हमने जानी थी कि जब जाते रहते हैं तो ताड़का वन में, ताड़का वन इसलिए ज़्यादा भयभीत था क्योंकि वहाँ ताड़का थी। लेकिन ताड़का के जैसे भयंकर युद्ध होता है, भयंकर युद्ध के दौरान ताड़का का वध हो जाता है और ताड़का के वध के उपरांत ही वो वन जो होता है पहले की भांति एकदम आनंदित और सुखमय हो जाता है। और इसी के साथ फिर भरत और राम और लक्ष्मण ये गुरुदेव के आश्रम में पहुँच जाते हैं, जहाँ पे वो अनुष्ठान के आयोजन में लग जाते हैं। अनुष्ठान के आयोजन में लगने के उपरांत ही राम और लक्ष्मण ने यह तय किया रहता है कि जब तक उनका अनुष्ठान पूरा नहीं हो जाता, ना वो सोएंगे और ना ही कुछ खाएंगे ना पिएंगे। मतलब जब तक उनका अनुष्ठान चलता रहता है बच्चों, तब तक वो धनुष बाण की प्रशंसा चढ़ाते हुए तो चार पाँच दिन तो ठीक जाते हैं, लेकिन पाँचवें दिन क्या होता है कि मारीच और अन्य राक्षसगण वहाँ पहुँच जाते हैं और वो क्या करते हैं, वो मतलब उनके बीच में भयंकर युद्ध होता है, जिस पर राम के लक्ष्मण, राम के बाणों के द्वारा दूर जाके गिरता है कौन? मारीच, दक्षिण दिशा में। और गिरने के बाद वो वहाँ से भाग जाता है और बाकी के राक्षस मारे जाते हैं। और इसी के साथ विश्वामित्र जी का अनुष्ठान भी बहुत अच्छे से संपन्न हो जाता है। और वो संपन्न होने के बाद फिर भगवान राम पूछते हैं कि गुरुदेव अब हमारे लिए क्या आज्ञा है? तो उस पर विश्वामित्र जी बहुत प्रसन्न होते हैं कि इतनी शालीनता के साथ एक कार्य खत्म नहीं हुआ और दूसरे कार्य के लिए वो तत्परता उसकी दिखाई देती है। तो ये तत्परता बच्चों बहुत आनंदित करती है किसी अपने बड़े बुजुर्गों को या गुरुजन को या अध्यापक को या शिक्षक को, हर किसी को बच्चों ये बहुत अच्छा लगता है। तो इस प्रकार से वो आनंदित होकर उनको गले से लगा लेते हैं और फिर उसके बाद मुस्कुरा के कहते हैं कि अब हम जनकपुर जाएंगे, वहाँ से हमें न्योता आया है, राजा जनक अपनी पुत्री का स्वयंवर रचा रहे हैं। तो इस नाते से उन्हें भी तो बोलते हैं अब हमें जनकपुर के लिए प्रस्थान करना है। फिर इसी के साथ वो मुस्कुराते हैं, उसके बाद ये लोग प्रस्थान कर देते हैं। प्रस्थान करने के उपरांत ये लोग जनकपुर पहुंच जाते हैं। जनकपुर में देखते हैं तो काफ़ी अच्छे से सजाया हुआ रहता है।
और सजाने के उपरांत ही वहाँ पे ये भी देखने को मिलता है कि किस तरीके से सारे जनक को सजाना, उसके द्वारों को सजा के रखा जाता है, फूलों की माला से सजाया हुआ रहता है, चारों तरफ़ आनंद का माहौल होता है, चारों तरफ़ सबकी एक शंख ध्वनि, एक गाने का जो औरतें गाना गाती हैं, संगीत का वो सारी ध्वनि सुनाती रहती मतलब एक कोलाहल सा मचा होता है, क्योंकि राजा जनक की बड़ी बेटी यानी कि सीता जी का स्वयंवर वहाँ पर होने वाला रहता है। तो इसी के साथ सभी लोग फिर जिस निर्धारित समय पर अपने स्वयंवर शुरू होता है तो काफ़ी बड़े बड़े राजा, यहाँ तक कि बच्चों वहाँ पर राक्षस लोग भी अपना भेष बदल कर, जैसा कि हमने जो हमने जैसे आपने टीवी पर भी देखा होगा रामायण सीरियल के दौरान ना तो उसमें भी हमने यही देखा है कि कैसे राक्षसी अपना भेष बदल कर राजा बड़े बड़े पराक्रमी राजा सभी आते हैं, लेकिन उस बाण, उस धनुष को उठाने की तो बात दूर के बच्चे, उसको हिला तक नहीं पाते वो लोग। इसके बाद फिर जब वो राजा जनक की विडंबना देख लेते हैं, कौन बच्चों? महर्षि विश्वामित्र। जब वो देख लेते हैं कि अब सभी ने तो अपनी कोशिश कर ली है और राजा जनक के चेहरे को वो तुरंत भांप जाते हैं, उनकी जो, उनका जो दुख था वो उसे उनसे छुपता नहीं है और वो जान जाते हैं। और जानने के उपरांत ही वो राम को आज्ञा देते हैं। तो फिर राम कहते हैं, फिर राम वहाँ जाते हैं, उस पेटी को खोलते हैं जिसमें धनुष रखा रहता है और फिर उसे पहले प्रणाम करते हैं। प्रणाम करने के बाद गुरुदेव की तरफ़ देखते हैं और कहते हैं गुरुदेव इस पर मैं प्रत्यंचा चढ़ा दूँ? तो वो कहते हैं कि अगर तुम इसको चढ़ा सकते हो तो बिल्कुल चढ़ा दो। क्योंकि जानते तो थे कि ये चढ़ा लेगा, लेकिन फिर भी वहाँ किसी के सामने, किसी के गुण को किसी के सामने प्रस्तुत नहीं किया जाता। तो यहाँ पर वो आज्ञा देते हैं और उसी के साथ राम धनुष को उठाकर उस पर प्रत्यंचा चढ़ा देते हैं। चूँकि धनुष काफ़ी पुराना था तो जैसे उठाकर उसे प्रत्यंचा चढ़ाने जाते हैं, वो धनुष बीच में से टूट जाता है। तो टूटने के उपरांत क्या होता है, भयंकर गर्जना होती है। और भयंकर गर्जना के साथ बहुत तेज़ से आकाशी मतलब बिजली चमकती है, बहुत तेज़ आंधी आ जाती है। लेकिन इसी के साथ पूरे कुछ देर के लिए पूरे उस राज दरबार में सब एकदम शांत हो जाते हैं। फिर सबकी चुप्पी कौन तोड़ता है? राजा जनक। राजा जनक बहुत खुश होते हैं कि उन्हें सीता के लिए एक अच्छा वर मिल चुका था और इस नाते से बहुत आनंदित रहते हैं। और फिर इसी के साथ सीता आती हैं और वो राम को वरमाला डालती हैं। अब वरमाला डालने के बाद फिर राजा जनक कहते हैं विश्वामित्र से कि अब अयोध्या में भी संदेश जाना चाहिए, जिससे उनको भी जानकारी प्राप्त हो और वो लोग भी यहाँ आ जाएँ। तो कहते हैं हाँ बिल्कुल भेजिए। तो इस प्रकार से बच्चों उस समय में जैसे घोड़े से संदेश जाया करता था, तो जो सबसे तेज घोड़ा दौड़ता था वो संदेशा लेके जाता है। संदेशा लेके जैसे सबको नगर में पता लगता है कि राम के विवाह का शुभ समाचार आया है तो सभी बहुत खुश हो जाते हैं। और खुश होने के साथ सभी अपनी तैयारी के साथ जल्दी जल्दी तैयार होके मतलब वो लोग चार पाँच दिन के अंदर वहाँ पहुँचते हैं, क्योंकि उस समय घुड़सवारी से लोग आया जाया करते थे। वहाँ पहुँचने के उपरांत वो देखते हैं कि सब अच्छी से तैयारियाँ हो रही थी, लेकिन फिर विवाह के ठीक एक दिन पहले ही राजा जनक आ, मतलब अपने और अयोध्या के राजा से एक निवेदन करते हैं। तो वो कहते हैं कि हाँ बोलिए। तो कहते हैं कि अगर आप चाहें तो आ, मेरी जो छोटी बेटी है, राजा जनक के बच्चों दो बेटियाँ थीं, पहली तो सीता थी और दूसरी थी उर्मिला। तो वो कहते हैं कि क्या उर्मिला की शादी लक्ष्मण के साथ की जा सकती है? तो वो सहर्ष स्वीकार कर लेते हैं। राजा दशरथ बोलते हैं हाँ बिल्कुल। और इसी के साथ फिर उनके जो भाई रहते हैं, उनकी भाई की भी दो पुत्रियाँ होती हैं, मांडवी और श्रुतकीर्ति, इसका भरत और शत्रुघ्न के साथ। तो इस प्रकार से चारों राज राजकुमारों का विवाह नियोजित समय पर, तय समय पर हो जाता है। और इसी के साथ बच्चों राम का भी विवाह होता है। और ये विवाह का जो जो उत्सव था, ये उत्सव की तरह मनाया गया था बच्चों। और उत्सव ये कई दिनों तक चलता है। सभी जनक में, अयोध्या में, हर जगह सब लोग बहुत प्रसन्न थे कि अब राजा अब राजा राम का मतलब ये अब राजकुमारों का विवाह हो गया है, राजकुमारियाँ भी आ गई हैं, मतलब सब सुखी था, कहीं किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। हर जो हर्ष और उल्लास के साथ इस त्यौहार को बहुत दिन तक मनाया गया, मतलब इस विवाह को बहुत समय तक लोगों ने मनाया और याद रखा। तो ये तो बच्चों हमारा लेसन कंप्लीट हुआ। अब मैं इसके एक्सरसाइज जो है, क्वेश्चन आंसरिंग है, रिवीजन के रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ा समझाऊंगी, तो आप उसे समझ लीजिएगा। ठीक है बच्चों, अपना ख्याल रखिएगा।